नमस्कार, स्वागत है सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज का ये वीडियो सभी anganbadi बहनों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है। जैसे कि आज के इस वीडियो में आप सभी anganbadi बहनों को बताने वाला हूँ कि poshan tracker App में 8.4 का एक नया अपडेट आ चुका है। तो जैसे कि 8.4 में क्या कुछ नया अपडेट आया है, इसको जानने के लिए आप सभी anganbadi बहनें इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो आप सभी anganbadi बहनों को हमारा ये वीडियो पसंद आए तो आप लोग अभी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिन लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि poshan tracker App हो या anganwadi से जुड़ी कोई भी इन्फॉर्मेशन हो आपको सबसे पहले चैनल के माध्यम से दी जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि anganbadi बहनें poshan tracker App में काम करती हैं, तो काम करते वक्त आपको किसी भी प्रकार की पीडीएफ की ज़रूरत होती है, जैसे कि बच्चों के ग्रोथ मॉनिटरिंग की पीडीएफ चाहिए या फिर और भी प्रकार की कोई पीडीएफ की ज़रूरत पड़ती है, तो आप किसी से पीडीएफ मांगती हैं या फिर खुद से कहीं से क्रोम ब्राउज़र से जाके डाउनलोड करना होता है। तो poshan tracker App में जो पीडीएफ है, बच्चों का पीडीएफ जो ग्रोथ मॉनिटरिंग का, उसका पीडीएफ अब आप लोग poshan tracker App से ही डाउनलोड कर सकेंगी। तो वीडियो आप लोग कंप्लीट ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको poshan tracker App की नई अपडेट के बारे में जानकारी मिल सके। तो जैसे कि आप लोग poshan tracker App ओपन करते हैं तो यहाँ से ओपन करेंगे तो आपको अपडेट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना होगा। तो आपको सिंपली अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आप यहाँ पे poshan tracker App जैसे ही लिखेंगे तो poshan tracker App का यहाँ पे अपडेट आ जाएगा। यानी कि यहाँ पे आपको लिख के आएगा अपडेट, तो यहाँ से आप लोग अपडेट कर लीजिएगा। हमने यहाँ पे अपडेट कर लिया है। अपडेट करने के बाद आपको नीचे ही देखने को मिल जाएगा व्हाट्स न्यू में, ये देख सकते हैं यहाँ पे 26 अक्टूबर 2021 को ये अपडेट आया हुआ है। जैसे कि यहाँ पे दो अपडेट के बारे में यहाँ पे बता रहा है, अपडेट रिसोर्सेज पेज और माइनर बग फिक्सेस। जैसे कि यहाँ पे जो संसाधन का ऑप्शन दिया गया है, आप लोग रिसोर्स वाले ऑप्शन में देखते होंगे जो बच्चों का ग्रोथ चार्ट है स्टंटिंग और अंडरवेट वाला, तो आप लोग वहाँ से सिर्फ देख सकते थे, उसको डाउनलोड नहीं कर सकते थे। लेकिन उसमें कुछ अपडेट आ चुका है जिससे कि अब आप लोग वहाँ से उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हमने अपडेट कर लिया है, इसको आप सिंपली ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप लोग अपना यहाँ पे मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन हो जाइएगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पे नीचे देख पाएंगे कि ये जो संस्करण है 8.4, यानी कि ये नया वाला अपडेट है। तो चलिए यहाँ से अब हम आपको मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। तो मोबाइल नंबर और एम पिन डालने के बाद इस प्रकार से आपका पेज ओपन हो जाएगा। तो जो नया वाला अपडेट आया है उसको देखने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे जो थ्री डॉट वाला ऑप्शन देख रहे हैं, सिंपली आपको इसी पे क्लिक कर देना है। इधर कोई भी अपडेट नहीं आया हुआ है, लेकिन आपको जो अपडेट देखने को मिलेगा वो यहाँ पे थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ही देखने को मिलेगा। तो चलिए हम थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो रिसोर्स वाला ऑप्शन है, यानी कि संसाधन, जिससे कि हम poshan tracker एप में आसानी से काम कर सकें, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि poshan tracker एप में जो रिसोर्स वाला ऑप्शन आप लोग पहले देख रहे थे उसको यहाँ पे अपडेट कर दिया गया है। यानी इस प्रकार से आपको अब रिसोर्स वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, यानी संसाधन जिससे हम अपना poshan tracker एप में कुछ जानकारियाँ लेना चाहें तो यहाँ से हम ले सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे अवेयरनेस दिया गया है, यानी जागरूकता किसी भी चीज़ के बारे में हमको कुछ जानने के लिए, जैसे कि pregnant women, lactating mother, child care, यानी जो गर्भवती महिला, स्तनपान कराने वाली महिला या फिर बच्चे हैं उनके बारे में कुछ जानकारियाँ लेना है तो हम यहाँ से उसका पीडीएफ डाउनलोड करके जानकारी ले सकते हैं। जैसे कि हमें प्रेग्नेंट वुमेन के बारे में कुछ जानना है, जानकारियाँ लेना है, तो हम प्रेग्नेंट वुमेन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो preventing anaemia in women, anaemia का जो लक्षण है उसको हम लोग की जन हमको जानकारियाँ चाहिए, तो हम यहाँ से उसको पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस पर हमको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपको यहाँ से पीडीएफ व्यूअर यानी पीडीएफ रीडर पे ले जाएगा, या फिर हम लोग गूगल क्रोम के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि हम पीडीएफ रीडर से डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो जस्ट वन का ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करेंगे तो हम लोग का जो अवेयरनेस ऑफ प्रेग्नेंट वुमेन का जो पीडीएफ है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से प्रिवेंटिंग एनीमिया इन वुमेन, जो महिलाओं में एनीमिया का रोकथाम के लिए जो हमें क्या करना चाहिए उसकी जानकारियाँ लेना है, यहाँ पे स्टोरी के माध्यम से दिया गया है, जो कि सारा चीज़ इंग्लिश में दिया गया है। आप लोग यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद अगर किसी को भेजना चाहें तो यहाँ पे थ्री डॉट का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके यहाँ से सेंड फाइल का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आप किसी भी anganbari सेविका को इसका पीडीएफ भेजना चाहते हैं तो यहाँ से आप लोग भेज सकते हैं, या फिर इसको अपने गूगल ड्राइव में सेव करके रख सकते हैं। बाद में अगर आपको कभी इसकी ज़रूरत हो तो आप यहाँ से देख सकते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पे लैक्टेटिंग मदर्स का है, चाइल्ड केयर का है, फिर यहाँ पे जो बच्चों का ग्रोथ चार्ट है यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि stunted assessment parameter, wasted assessment parameters, under weighting assessment parameters, यानी कि बच्चों का जो नाटापन का ग्रोथ चार्ट है वो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जो बच्चे कमज़ोर हुए उनका पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अंडर वेट यानी कि जो बच्चे आ, कम वजन वाले हैं उसको यहाँ से डाउनलोड करके हम लोग देख सकते हैं कि कितने वर्ष के बच्चों का जो वज़न होना चाहिए वो क्या होना चाहिए। जैसे कि हम एक यहाँ पे आपको डाउनलोड करके दिखा देते हैं स्टंटेड असेसमेंट पैरामीटर्स, यानी कि जो बच्चों का नाटापन है उसमें किस प्रकार से उसको पहचान करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे पीडीएफ वाले पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे जो बच्चों का ग्रोथ चार्ट है यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। जैसे कि पहले जो अपडेट था इस प्रकार का, जिसमें कि हम लोग सिर्फ देख सकते थे, उसको डाउनलोड नहीं कर सकते थे, लेकिन जो अब इसका नया वाला अपडेट आया है आप यहाँ से डाउनलोड करके किसी को भेज भी सकते हैं या फिर अपने लिए यहाँ पे डाउनलोड करके अपने फाइल मैनेजर में रख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि जो बच्चे हैं उनका स्टंटिंग असेसमेंट चार्ट यहाँ पे उपलब्ध करा दिया गया है। जैसे गर्ल्स के लिए अलग है, बॉयज़ के लिए अलग है। तो इस प्रकार से आप लोग इसको डाउनलोड करके रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे वेस्टिंग असेसमेंट पैरामीटर्स, जो बच्चे कमज़ोर हैं उसकी पहचान करने के लिए यहाँ से हम उसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं पूरा उसका पीडीएफ यहाँ पे आ चुका है। टोटल चौदह पेज का है। यहाँ से हम लोग जीरो से लेके पाँच वर्ष तक के बच्चों के, लड़कों के लिए अलग, लड़कियों के लिए अलग जो दिया गया है उसको यहाँ से हम लोग देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि कितने बच्चों का, कौन से बच्चों का कैसा हाइट होना चाहिए, वेट होना चाहिए, सभी प्रकार की यहाँ पे डिटेल्स मौजूद हो चुकी है। तो इसी प्रकार से बहुत सी जानकारियाँ आपको poshan tracker एप से जानने को मिलेगी। हालांकि ये सारे अपडेट इंग्लिश में ही है, ये अपडेट हिंदी में होता तो और भी बेहतर होता, जिससे कि anganbari सेविकाओं को इन सभी चीज़ों के बारे में समझना और भी आसान हो जाता। जैसे कि यहाँ पे मैनुअल्स दिया गया है, यानी poshan tracker फॉलो प्रोसेस, कैसे poshan tracker एप में लॉगिन करना है, कैसे एम पिन सेट करना है, कैसे रीसेट करना है, सारी जानकारी आप यहाँ से मैनुअल्स में जाके उसका भी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे नोटिफिकेशन है, जैसे कि poshan tracker एप की जो पत्रिका है उसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद नीचे आने पे देख सकते हैं कि poshan tracker क्या है, कैसे डाउनलोड करना है, कैसे इसमें एम पिन सेट करना है, कैसे एम पिन रीसेट करना है, एम पिन का यूज़ कैसे करना है। जैसे कि यहाँ पे what is M pin पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एम पिन क्या है उसके बारे में जानकारी मिलेगी। हालांकि सारी चीज़ों को यहाँ पे इंग्लिश में ही अपडेट किया गया है, ये अपडेट हिंदी में होता तो और भी अच्छा होता। चलिए खैर, यहाँ पे जो अपडेट आई थी उसके बारे में हमने आपको जानकारी दे दिया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमने इस अपडेट के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है। वीडियो आप सभी को कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ये वीडियो अपने अन्य anganbari बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उनको भी इस poshan tracker एप की 8.4 अपडेट के बारे में जानकारी मिल सके। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।